नमस्कार, मैं हूं आपके साथ मोहम्मद हमाद। World Now News के खास कार्यक्रम सनसनी खेस में आप सभी का स्वागत है। लुटी है बेटी तो लुटा सम्मान हम सबका है, लुटेरा है अगर आजाद तो अपमान हम सबका है। बनो इंसान पहले छोड़कर तुम बात मजहब की, लड़ो मिलकर दरिंदों से, यह हिंदुस्तान हम सबका है। गाजियाबाद से एक नाबालिग बच्ची के साथ गैंग Rape का मामला सामने आया है। सूत्रों के मुताबिक बच्ची दूसरी क्लास में पढ़ती है। इस घटना को अंजाम देने वाले कोई और नहीं बल्कि बच्ची के परिवार के रिश्तेदार ही हैं। घटना को अंजाम देने के बाद आरोपी फरार हो चुका है। पुलिस मामले की जांच में जुटी है। यह घटना गाजियाबाद के मुरादनगर की है। सूत्रों के मुताबिक बच्ची को पहले बहला फुसलाकर घर में बुलाया गया, फिर उसके साथ सामूहिक दुष्कर्म की घटना को अंजाम दिया गया। पीड़ित बच्ची के साथ इस हैवानियत को लेकर उसके परिजनों ने आरोपी के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया है। पुलिस द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार पीड़ित का परिवार और आरोपी का परिवार दोनों मुरादनगर में आसपास ही रहते थे। आरोपी का परिवार शादी में गया हुआ था। घर में सिर्फ दो युवक थे, जिन्होंने पहले बच्चे को बहला फुसलाकर अपने पास बुलाया, फिर उसके साथ बारी बारी से दुष्कर्म किया। जब मासूम बच्ची अपने घर गई तो उसने अपने परिवार को आप बीते सुनाई। उसके बाद बच्ची को लेकर उसके परिजन तुरंत पुलिस स्टेशन भागे। बच्ची का मेडिकल करवाने के बाद पुलिस ने गैंग Rape की अन्य धाराओं में शिकायत दर्ज कर आरोपी के तलाश में जुटी हुई है। हाल ही में पुलिस के आंकड़ों में खुलासा हुआ था कि बलात्कार के ज्यादातर मामले में पीड़िता का कोई न कोई जानकार शामिल होता है। एन सी आर बी ने भी अपने दो हज़ार उन्नीस और दो हज़ार बीस के आंकड़े में साफ किया था कि Rape के मामलों में चौवालीस प्रतिशत आरोपी परिवार से जुड़ा या कोई दोस्त होता है। छब्बीस प्रतिशत मामलों में आरोपी पीड़िता के ही जानकार पाए गए हैं, जबकि दुष्कर्म के बारह प्रतिशत आरोपी पीड़िता के पड़ोसी निकले। हैरानी की बात यह है कि Rape के केस में सिर्फ दो प्रतिशत आरोपी ही ऐसे निकले जिनकी पीड़िता से कोई जान पहचान नहीं थी। पति पत्नी के बीच विवाद तो हमेशा होती ही रहती है और शादी के बाद भी पति पत्नी का किसी दूसरे के साथ अवैध संबंध रखना और उस संबंध की वजह से Murder होना ये बहुत ही आम बात हो चुकी है। अब ऐसी ही पति पत्नी के रिश्तों को शर्मसार कर देने वाला मामला बिहार के पूर्णिया जिले में आ रही से आ रही है। अपने प्रेमी के साथ मिलकर एक साजिश रची और अपने पति की हत्या करवा दी। इस घटना के बाद पूर्णिया जिले में यह मामला सुर्खियों में है। मिली जानकारी के मुताबिक ये पूरा मामला पूर्णिया जिले के मरंगा थाना के सत्संग मंदिर के पास का है। सूत्रों के मुताबिक इससे पहले इसी जगह इकतीस दिसंबर की रात एक दवा व्यापारी मोहन चंद्र दास की भी गोली मारकर हत्या कर दी गई थी। उत्तर पूर्वी दिल्ली के ज्योति नगर इलाके में एक सिरफिरे आशिक ने युवती पर हथौड़े से जानलेवा हमला कर दिया। हमले में युवती के हमले में युवती के सिर की कई जगह से हड्डी टूट गई। बेहद गंभीर हालत में पीड़िता को जी टी बी अस्पताल ले जाया गया, जहां से उसे पटपड़गंज के मैक्स अस्पताल रेफर कर दिया गया। बाईस वर्षीय युवती वेंटिलेटर पर जिंदगी के लिए जंग लड़ रही है।
हमला करने वाले आरोपी युवक शेखर वारदात के बाद लोनी गाजियाबाद स्थित अपने घर पहुंचा। वहां जाकर उसने खुद को भी फांसी लगाकर जान दे दी। युवती के कसूर सिर्फ इतना था कि उसके परिजन उसकी शादी की, की तैयारी कर रहे थे। आरोपी खुद युवती से शादी करना चाहता था। ज्योति नगर थाना पुलिस ने वारदात में इस्तेमाल हथौड़ा बरामद कर लिया है। हत्या के प्रयास का मामला दर्ज कर ज्योति नगर थाना पुलिस मामले की जांच कर रही है। पुलिस के मुताबिक पीड़िता कुलसुम मीतनगर इलाके में रहती है। इसके परिवार में माता पिता के अलावा एक बहन व तीन भाई है। कुलसुम के पिता का सिलाई का काम है, जबकि वह खुद एक निजी कंपनी के स्टोर पर नौकरी करती थी। सोमवार सुबह वह घर से अपने स्टोर जाने के लिए निकली थी। इस दौरान जैसे ही वह स्टोर के नजदीक पहुंची, अचानक आरोपी शेखर हथौड़ा लेकर वहां पहुंचा। आरोपी ने हथौड़ा कुलसुम के सिर पर मार दिया और आरोपी वहां से फरार हो गया। स्थानीय लोगों ने कुलसुम के परिजन को उस पर हुए हमले की सूचना दी। पिता फौरन खून से लथपथ बेटी को जी टी बी अस्पताल लेकर पहुंचे, जहां उसकी हालत नाजुक होने पर उसे मैक्स अस्पताल रेफर कर दिया गया। डॉक्टर की रिपोर्ट के मुताबिक कुलसुम की सिर की हड्डी कई जगह से टूट गई है। उसे उसे वेंटिलेटर सपोर्ट पर रखा गया। वारदात के बाद आरोपी शेखर राजनगर लोनी गाजियाबाद स्थित अपने घर पर पहुंचा। वहां पहली मंजिल पर जाकर उसने शॉल के सहारे फांसी लगा ली। लोनी पुलिस ने सबको कब्जे में लेकर उसका पोस्टमार्टम करा दिया। ज्योति नगर थाना पुलिस ने हत्या के प्रयास का मामला दर्ज कर शेखर के परिजनों से पूछताछ कर मामले की जांच शुरू कर दी है। छानबीन के दौरान पुलिस को पता चला है कि शेखर का पिता मीतनगर इलाके में कुलसुम के घर के पास ढाबा चलाता था। शेखर भी पिता की मदद के लिए ढाबे पर बैठता था। यहाँ उसने कुलसुम को देखा तो उस पर लट्टू हो गया। आरोपी को जब पता चला कि कुलसुम की शादी की बात चल रही है, जल्द ही परिवार वाले उसकी शादी करवाने वाले हैं, तो उसने सन, सनक में कुलसुम पर हमला कर दिया। कुलसुम का परिवार उसकी सलामती की दुआएं कर रहा है। उसकी हालत बेहद नाजुक बनी हुई है। कुलसुम के परिजनों ने बताया कि उसके पिता ने सिलाई का काम कर अपने बच्चों को बहुत ही मेहनत से पढ़ाया। कुलसुम की बहन अर्धसैनिक बल में हवलदार है, जबकि उसका भाई यू पी पुलिस में सिपाही है। परिवार का कहना है कि कुलसुम भी नौकरी कर रही थी। परिवार जल्द उसकी शादी करना चाहते थे। जैसे ही कुलसुम की शादी की बात चली तो आरोपी ने हमला कर दिया। परिवार को सपने में भी गुमान नहीं था कि आरोपी इस तरह की वारदात को अंजाम दे सकता है। शेखर की मौत के बाद उसके परिवार में भी मातम छा गया। इसके परिवार में पिता महेंद्र, मां, मां, चार भाई और एक बहन है। सत्रह फरवरी को शेखर के बड़े भाई की शादी हुई थी। अभी घर में शादी का ही माहौल था। अचानक शेखर के इस कदम से पूरा परिवार सदमे में आ गया है। परिवार को यकीन नहीं हो रहा है कि उनका बेटा ऐसा कदम उठा सकता है। महेंद्र ने बताया कि पिछले कई सालों से वह मीतनगर इलाके में खाने का ढाबा चलाता है। कुलसुम भी वहीं पर रहती है। ज्योति नगर थाना पुलिस परिवार से पूछताछ कर मामले की छानबीन कर रही है। अब वक्त हो चुका है आपसे विदा लेने का। ऐसी सनसनीखेज के साथ हर सोमवार और गुरुवार को आपसे मुलाकात होगी। तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ, देखते रहे World Now News. आज की खबर, कल का प्रभाव।